Ibrahim Ali Khan Aur Palak Tiwari Ke Affair Ki Khabrain. भारतीय मारूफ अदाकार सैफ अली खान के बड़े बेटे ibrahim ali khan और बॉलीवुड में गुज़श्ता साल डेब्यू देने वाली अदाकारा palak tiwari की एक ही तकरीब में शिरकत ने भारतीय मीडिया की सारी तवज्जो समेट ली। गुज़श्ता रोज भारतीय अदाकार करण मेहता की सालगिरह की तकरीब में जहां बॉलीवुड के कई नामवर शख्सियात ने शिरकत की, वहीं ibrahim ali khan Aur Palak Tiwari की तकरीब में आमद शह सुर्खियों का हिस्सा बन गई। इस तकरीब में दोनों फनकार अलग अलग तशरीफ लाए, लेकिन काबिल गौर बात ये थी कि दोनों ही स्याह लिबास में दिखे और एक ही नीली कार ने दोनों को ड्रॉप किया। ibrahim ali khan Aur Palak Tiwari की मुमकिन मोहब्बत के हवाले से भारतीय मीडिया गुज़श्ता साल से खबरें शाया कर रहा है और इसका सबब 21 जनवरी 2022 को दोनों फनकारों को एक तकरीब से वापसी पर एक ही कार में एक साथ देखना था। भारतीय मीडिया को देखकर जहां palak tiwari ने अपने चेहरे को हाथों की मदद से छुपाने की कोशिश की थी, वहीं इब्राहिम जो अदाकारा के बराबर में बैठे हुए थे शर्माते हुए दिख रहे थे। ख्याल रहे कि palak tiwari भारतीय ड्रामा इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा श्वेता तिवारी की बड़ी बेटी हैं और रवां साल इन्होंने भारतीय मारूफ अदाकार सलमान खान की फिल्म किसी का भाई किसी की जान से बॉलीवुड में कदम रखा है। अदाकारा से जब इनके और इब्राहिम के हवाले से पूछा गया तो इन्होंने अफवाहों की तरदीद करते हुए ये कहा था कि हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, तकरीब में हम अकेले नहीं थे बल्कि बाकी लोग भी थे और बस घर वापसी एक ही कार में हुई, इससे ज्यादा इस मामले में कोई काबिल फिक्र बात नहीं है। अब हाल ही में दोनों का एक ही तकरीब में शिरकत एक मरतबा फिर दोनों की मुमकिना मोहब्बत की खबरों को सरगर्म कर गई है। वाज़ेह रहे कि इब्राहिम पटौदी और palak tiwari गुज़श्ता एक ही साल से बॉलीवुड के मुख्तलिफ तकारीब में एक साथ दिख रहे हैं, लेकिन ताहाल अपने रिश्ते को मोहब्बत का नाम देने से गुरेज कर रहे हैं।